मस्कार दोस्तों, IRFC का quarterly result दिसंबर 2020 में आया था 20 तारिको, March में आया था आपको 21 March को आया था quarterly result और उसके बाज इसी 2021 में जून में आया था 21 जून को और अब quarterly result सितंबर में आपको इंटाडेटेक मुंबई MBA BK सिंग दे रहे हैं कि कब quarterly result आपके सामने आने वाला सबसे पहले इंटाडेटेक मुंबई पे MBA BK सिंग आपके मुबाइल पे आपके सिस्टम पे आपके कम्पूटर पे लेटप पे सबसे पहले आपके पास पहुचेगा सितंबर का quarterly result IRFC Indian Railway Finance Corporation Limited की जो result है ओ कैसा होगा इसके बारे में हम आपको बता देते हैं अगर आप share market में IRFC का stock लिये हुए हैं तो आप कम से कम 22 तारिक तक एक भी share नहीं बेचिएगा क्योंकि हम आपको बता देते हैं कि इसका revenue क्या है अभी तक का revenue है इसका 1.51 trillion क्रोड IRFC का revenue है 1.51 trillion क्रोड और net income इसका है आपको 1.5 trillion क्रोड और net profit margin इसका आपको सुन के आश्चर जोगा कि ये 99.56% net profit margin IRFC का अभी तक का है दूसरी बात 21 सितंबर को quarterly result आ रहा है और आपको bonus dividend के साथ आ रहा है ये आप 100% आप जान लिजे इसलिए आप एक भी share 22 तारिक तक कम से कम नहीं बेचेगा इंटाडेटेक मुंबई आपको सबसे पहले बताएगा कि क्या हुआ IRFC का जो भी share धारक है अगर पहली बार आये हैं इंटाडेटेक मुंबई पे तब पहली बार आये हैं तो जरूर सब्सक्राइब के लिए और हमारा पिछला वीडियो जरूर आप देख लिजे जय हिन जय भारत बंदे मातरम